आप देखरें देज कवर 24 और वक्त खबरों का सत्मा जिले के मईहर में दो पच्छों के बीच हुए विवात के बाद एक पच्छ ने दूसरे पच्छ के युवक की वाहन से कुचल कर हत्या कर दी देरात हुई हत्या की इस घटना के बाद आक्रोसिद लोगों ने आज सुबह होते ही थाने का घिराओ कर दिया हलाकि पुलिस ने मामले में पांच लोगों के गुरुत हत्या का मामला दर्श कर लिया है जिनमें दो नाम जर्थ हैं तो वहीं तीन अन्य बसाए गए हैं दरसल मामला शहर के शराय महले का है बताया गया कि मैहर रेलवे इस्टेशन में दो पच्छों के बीच जमकर विबाद हुआ मामले में एक पच्छ ने शराय महला निवासी दिब्बू चौधरी के खलाब थाने में शिकायत दर्श कराई थी आरोफे की शिकायत दर्श कराने वालों ने ही दिब्बू की देर रात वाहन से कुचल कर हत्या कर दी बताया गया कि आरोपियों ने युवक को बुलेरो वाहन से कुचला जिसे गंभीर हरत में मैयर से सद्मा लाया गया जहां चिकित्सुकों ने उसे मरत घोसित कर दिया इंदर वाहन से कुचलने का सीसी टीवी फुटेज भी सामने आया है कल रात हुई इस घटना के बाद आज सुबाय आकरोसित लोगों ने थाने का घिराव कर हत्या का मामला दर्ज करने वाह आरोपियों को गिरबतार करने की मांग की है फिलाल पुलिस ने मामले में पाँच लोगों के विरुद हत्या का अपराद रजिस्टर कर लिया है जिनमें दो आरोपी नाम जट किये गए है जबकि तीन अन्य आरोपी बताये गए